हेलो दोस्तो, हिंदे इंडवाई टिप्स में आप सभी का स्वागत है दोस्तो, आज मैं आपको MX Player की 8 New Secret Settings के बारे में बताऊंगा जो आपको 2020 में जरूर से पता होना चाहिए दोस्तो, 2020 में MX Player के अंदर कहीं सारे New Updates आये हैं कहीं सारी New Settings को Add किया गया है अगर आप इन सभी सेटिंग को सीख लेते हैं तो आपको MX Player चलाने में पहले से जादा मज़ा आएगा आप पहले से जादा MX Player को Enjoy कर पाएंगे तो अगर आप इन सभी सेटिंग को सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को बिना Skip किये, पूरा End तक देखिए एक भी सेटिंग को मिस मत कीजिए वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो फर्स सेटिंग की मददस से आप MX Player से किसी भी फाइल को ट्रांसफर कर सकते हैं जिसे कि हम file transfer करने के लिए share it या फिर vendor का use करते हैं लेकिन अगर आपके phone में पहले से MX player है और आपके friend के phone में भी MX player है तो आप MX player की मदद से किसी भी file folder को transfer कर सकते हैं जी हाँ दोस्तो इसके लिए आपको MX player को open करना है और उपर आपको इस icon पर click करना है आप देख सकते हैं MX share अगर आप कोई भी file share करना चाते हैं अपने friend के साथ तो दोस्तो आपको इस तरह से उपर की site में swipe कर देना है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके सभी folder आ चुके हैं अब यहाँ पर आप folder को select करके किसी भी file को share कर सकते हैं अगर आप कोई file को receive करना चाते हैं तो आपको नीची की तरफ इस तरह से swipe करना होगा और यहाँ पर सभी permission को allow करना होगा इस तरह से दोस्तो अगर आपका कोई friend MX player को use करता है तो आप MX player के जरीए किसी भी file को transfer कर सकते हैं QR code को scan करने के बाद तो है ना दोस्तो useful feature तो इस पर तो एक like बनता है यार दोस्तो दूसरी setting की मदद से आप MX player पर dark theme को apply कर सकते हैं अगर आप रात के समय MX player को बहुत ही जादा use करते हैं तो यह setting आपके लिए useful हो सकती है इसके लिए आपको MX player को open करना है और नीचे यहाँ पर me पर click कर देना है यहाँ पर click करने के बाद दोस्तो यहाँ पर अगर आप scroll करेंगे तो दोस्तो यहाँ पर आपको dark theme का option मिल जाएगा आप देख सकते हैं आप इस setting को on कर दीजिए तो MX player में dark theme apply हो जाएगी जैसे के आप देख सकते हैं इस तरह से दोस्तो आप MX player के अंदर dark theme को apply कर सकते हैं दोस्तो तीसरी setting का नाम है data saver अगर आप MX player के अंदर online videos देखना पसंद करते हैं आप web series देखते हैं movies देखते हैं और ऐसे में आप चाहते हैं कि आपके mobile का data भी बचे जादा खर्च ना हो तो आपको एक setting करना होगी इसके लिए आपको नीचे me पर click करना है इसके बाद यहाँ पर आपको एक setting मिलेगी enable data saver आपको इस setting को on कर देना है इस setting बंद होगी आप इसे on कर लीजिए इसे on करने के बाद दोस्तो आप काफी हद तक अपने mobile data को बचा सकते हैं तो यह भी काफी useful setting थी अगर आपने अभी तक वीडियो को like नहीं किया है तो जल्दी से like बटन को दबा दीजिए दोस्तो चौती setting की मदद से आप MX player के अंदर किसी भी वीडियो को किसी भी folder को hide कर सकते हैं hide किये गए वीडियो और folder को आपके इलावा कोई भी बंदा देख नहीं पाएगा जैसे के दोस्तो मुझे इस वीडियो को hide करना है MX player के अंदर से तो इसके लिए यहाँ पर three dot पर click करना है इसके बाद यहाँ पर rename पर click करके यहाँ पर दोस्तो इससे rename करना होगा इसके शुरुवात में एक हमें dot लगाना है without space कोई भी space नहीं देना है और एक dot लगा कर okay कर देना है जैसे ही दोस्तो मैंने okay किया आप देख सकते ही वीडियो यहाँ से hide हो चुका है अब इस वीडियो को कोई भी बंदा देख नहीं पाएगा मेरे सिवा जी हाँ दोस्तो अब उस वीडियो को देखने के लिए आपको क्या करना है उपर three dots पर click करना है यहाँ पर settings पर click करना है इसके बाद list पर click करना है और आपको यहाँ पर सबसे नीचे आ जाना है यहाँ पर आपको एक settings मिलेगी show hidden file and folder आपको इसे यहाँ पर tick कर देना है टिक करने के बाद back आकर अगर आप उस folder में देखेंगे तो वीडियो आपको वापस देखने के लिए मिल जाएगा आप देख सकते हैं वीडियो यहाँ पर आ चुका है आप इसे पिले करके भी देख सकते हैं और आपको इसे अगर हमेशा के लिए वापस लाना है तो आपको इस three dot पर किलिक करके यहाँ से इसे rename कर देना है जिसे कि यहाँ पर मैं इसे rename कर देता हूँ यहाँ से dot को हटा देता हूँ तो यह वापस भी आ जाएगा और setting में जाकर हमें यहाँ से show hidden file की जो setting थी हमें यहाँ से इसे untick कर देना है इस तरह से दोस्तो आप किसी भी folder को किसी भी file को MX player के अंदर आसानी से height कर सकते हैं आपको सिरिफ rename करके एक dot लगा दिना है तो जो folder है जो file है वो height हो जाएगी जिसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर यह folder भी height हो चुका है दोस्तो पाचवी setting का नाम है kids lock जब भी हम MX player के अंदर कोई video play करके बच्चो के हाथ में mobile देते हैं तो हम वीडियो पर lock लगा देते हैं लग लगाने के बाद बच्चे इसकिन पर कहीं भी touch करते हैं तो इसकिन काम नहीं करती है लेकिन गलती से बच्चे अगर lock पर click कर दे तो ये video जो है वो unlock हो जाता है इसके बाद बच्चे गडबड कर देते हैं वीडियो को कुछ इधर उधर कर देते हैं वीडियो डिलीट कर देते हैं लेकिन अगर आप यहाँ पर Kids Lock को यूज करेंगे तो बच्चे Lock को Unlock नहीं कर पाएंगे इसके साथ साथ बच्चे Lock को Enjoy भी करेंगे जी यहाँ दोस्तो तो इसके लिए आपको करना होगा एक सेटिंग आपको ओपर त्री डॉट पर किलिक करना है इसके बाद सेटिंग में जाना है यहाँ पर जाना है पिलियर्स में यहाँ पर जाना है कंट्रोल्स में और यहाँ पर आपको एक option मिलेगा lock आपको इस पर click करना है यहाँ आपको तीन option मिलेंगे तो आपको यहाँ पर kids lock plus touch effect पर set करके इसे यहाँ से okay कर देना है अब यहाँ से हम back आते हैं और मैं आपको video play करके दिखाता हूँ video को मैंने play किया और video को यहाँ पर मैं कर देता हूँ lock अब दोस्तो बच्चे इस lock को unlock कर ही नहीं पाएंगे और skin पर कहीं पर touch करेंगे दोस्तो आप देख सकते ही यहाँ पर एक animation effect देखने के लिए मिलेगा जिसे बच्चे enjoy भी करेंगे और video को जो है वो unlock भी नहीं कर पाएंगे दोस्तो इस video को unlock करने का तरीका है इस lock को जो unlock करने का तरीका है वो कुछ हट करें तो आप video को ध्यान से देखिये इस lock को unlock करने के लिए आपको वीडियो के corner पर यहाँ यहाँ आपको touch करना होगा तो यह unlock होगा जैसे के मैं आपको दिखाता हूँ एक बार यहाँ पर एक बार यहाँ पर एक बार यहाँ और एक बार यहाँ तो आप देखेंगे यह unlock हो चुका है इस तरह से दोस्तो किट्स lock unlock होता है तो यह भी काफी useful setting है अगर आपने अभी तक वीडियो को like नहीं किया है तो क्या कर रहे हो यार वीडियो को जल्दी से like कर दीजिए दोस्तो चटी setting की मदद से आप MX player के अंदर किसी भी WhatsApp status को download कर सकते हैं जब भी आप WhatsApp के अंदर किसी की भी status को देखेंगे वो automatic MX player के अंदर save हो जाएगा आप उसे download कर सकते हैं कही पर भी share कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ यह मैंने open किया MX player यहाँ पर किलिक करता हूँ तो दोस्तो आप देखेंगे यहाँ पर इन सभी status को मैंने WhatsApp के अंदर देखा था वो यहाँ पर आ चुके है इस download करने के लिए इस download के icon पर किलिक करना है तो यह download भी हो जाएंगे जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर save it में आकर देखेंगे तो सभी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएंगे इस share के icon पर किलिक करके आप इसे कहीं पर भी share भी कर सकते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं लेकिन दोस्तो अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पर WhatsApp का icon है आप चाहते हैं किसी को दिखाई न दे, कोई देखे न है कि आपने कौन-कौन सा WhatsApp status डाउनलोड किया हुआ है, तो आपको इसे यहां से कट कर देना है, तो दोस्तों यहां से हड जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं, यहां पर इसे उक्के कर देते हैं, यह हड चुका है, अब आप जो भी WhatsApp status देखेंगे, वो आटोमेटिक डाउनलोड होगा, लेकिन आपको यहां पर होम स्क्रीन पर द वापस से होम स्क्रीन पर लाना चाते हैं, तो इसके लिए आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है, इसके बाद आपको सैटिंग में जाना है, और आपको यहां पर लिस्ट पर क्लिक करना है, आपको नीचे आना है, तो यहां पर आपको एक सैटिंग मिलेगी, WhatsApp status saver, तो आप आपको यहां से इसे टीक कर देना, इसे टीक करने के बाद अगर आप बैक आके देखेंगे तो आपको हूम इसकिन पर वट्सप का उप्शन मिल जाएगा जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों सातवी सेटिंग की मदद से आप MX Pillar को Audio Pillar भी बना सकते हैं आपको अलग से Audio Pillar डाउनलोड करने की जरुवत नहीं है आपको MX Pillar में स्रिफ एक सेटिंग करना है, आपकी सभी MP3 फाइल MX Pillar के अंदर आ जाएगी और आप MX Pillar को Audio Pillar भी बना सकते हैं तो इसके लिए आपको उपर 3 dot पर कलिक करना है, यहां आपको Settings पर कलिक करना है, यहां आपको Audio पर कलिक करना है और यहां आपको सेटिंग मिलेगी Audio Pillar आपको यहां से इसे उन्टिक कर देना है इसके बाद अगर आप back आकर देखेंगे तो MX pillar के अंदर आपकी सभी MP3 file आ जाएगी जैसे के आप देख सकते हैं यहाँ पर audio files आ चुकी है इसे यहाँ से आप आसानी से पिले करके सुन सकते हैं अगर आपको इन audio file को हटाना है तो आपको वापस से जाना होगा settings में, audio में और यहाँ पर आपको इस setting को untick कर देना है तो आपकी जितनी भी MP3 file है वो सभी वापस hide हो जाएगी इस तरह से आप MX pillar को audio pillar भी बना सकते हैं अगर दोस्तों आपको यह सभी जानकारी पसंद आ रही है तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को share जरूर कीजिए दोस्तों अगर आप MX player यूज करते हैं और आपको game खिलना पसंद है तो आप MX player के अंदर बिना download किये game खिल सकते हैं जी हाँ दोस्तों इसके लिए आपको नीचे games पर click करना है तो आपको यहाँ पर कुछ game देखने के लिए मिल जाएंगे जिसे आप आसानी से click करके play कर सकते हैं आपको इन्हें download नहीं करना है तो इस तरह से दोस्तों आप MX player के अंदर game भी खेल सकते हैं बिना download किये तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए WhatsApp, Facebook पर जादा से जादा शेर कीजिए ताके सभी लोगों को इन settings के बारे में पता चल जाए अगर आप channel पर नए हैं तो channel को subscribe कर लीजिए साथ मैं bell icon को दबा कर all पर set कर दीजिए ताके हमारी सभी निव वीडियो की जानकरी सबसे पहले आपको मिल जाए तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए Thank you